सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को नववर्ष की शुभकामनाएँ। आपका 2021 मंगलमय हो। जी हाँ, आज मैं दीदी आपको एक नई जानकारी देना जा रही हूँ। स्वयं सहायता समूह की महिला, जी हाँ, जिसके बारे में मैं आपको अवगत कराती रहती हूँ पाँच सूत्रों के बारे में, वो तो आपको करना ही है। उसके साथ अगर आप समूह में जुड़ी हैं तो आप आजीविका सखी का काम कर सकती हैं। जी हाँ, इस आजीविका सखी का क्या काम है आज मैं इस वीडियो के थ्रू आपको बताऊंगी। फार्म आजीविका सखी के लिए पात्रता मापदंड, जी हाँ, कौन कौन से हैं, आप कैसे फॉर्म भर सकती हैं। ये फॉर्म ब्लॉक द्वारा भरवाया जाता है समूह की मेंबरों को। जी हाँ, अगर आप स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हैं तो आप आजीविका सखी बन सकती हैं। वह उसी गांव की स्वयं सहायता समूह की सदस्य होनी चाहिए। जी हाँ, पात्रता क्या है, वह उसी गांव की स्वयं सहायता की समूह की सदस्य होनी चाहिए। फार्म आजीविका सखी की शैक्षिक योग्यता न्यूनतम दसवीं बारहवीं कक्षा पास होनी चाहिए। वह अपने गांव में कृषि एवं पशु से संबंधित कार्यों का अनुभव व रुचि रखती हो एवं उत्पादन के क्षेत्र सबसे अच्छी किसान हो, होनी चाहिए। जी हाँ, सबसे अच्छी किसान होनी चाहिए। फार्म आजीविका सखी के पास अच्छा संचार प्रसार कौशल होना चाहिए, साथ ही वह एक अच्छी प्रेरक होनी चाहिए। वह पढ़ने और लिखने में सक्षम होनी चाहिए। चयन की जाने वाली कृषि सखी के पास बुनियादी संख्यात्मक कौशल होने चाहिए। चयन की जाने वाली फार्म आजीविका सखी को ग्राम में स्थायी स्थानीय भ्रमण करने हेतु कोई बाधा नहीं होनी चाहिए। अगर आप इस काम को ले रही हैं तो आपके घर में आने जाने की कोई बाध्यता ना हो। इस फॉर्म को भरने से पहले सोच लीजिएगा। वह परियोजना के Vivo C L F B L F, जी हाँ, वह परियोजना के वीवो वीवो का मतलब हो गया ग्राम संगठन सी एल एफ़ का मतलब cluster B L F block द्वारा आयोजित प्रशिक्षण प्रदर्शन राज्य के भीतर बाहर में भाग लेने के लिए तैयार होनी चाहिए। आपको इन तीनों स्थान पे अगर आपकी ट्रेनिंग वगैरह हो तो आप सब पार्टिसिपेट कर सकें। उसमें समुदाय में किसी भी जागरूकता कार्यक्रम को आयोजित करने की क्षमता होनी चाहिए। चयन की जाने वाली फार्म आजीविका सखी की अधिकतम आयु सीमा 45 वर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। महिला किसानों के लिए फ़सल बीमा सुरक्षा की सुविधा उपलब्ध कराना, कृषि प्रदर्श महिला किसान व्यक्तिगत रजिस्टर और किसी भी अन्य रजिस्टरों के लिए निर्धारित प्रारूप में सभी रिकॉर्ड रखने के लिए जो समय के दौरान वीवो द्वारा निर्धारित किया जाएगा। ज़िले के भीतर और बाहर एक्सपोजर यात्रा में सहायता प्रदान करना। ग्राम संगठन द्वारा दिया गया कृषि से संबंधित कोई भी अन्य कार्य करना। पशु आधारित प्रत्येक महिला किसान उत्पादक सदस्य के अनुसार आवश्यक जानकारी एकत्र करना एवं आंकड़ों जैसे पशु आबादी, मवेशियों के प्रकार, दूध उपज, रोग आदि पर। जी हाँ, रोग आदि पर नवीनतम जानकारी प्रदान करना। मुख्य रूप से वंचित वर्ग को पशु आधारित आजीविका गतिविधि को अपनाने के लिए प्रेरित करना। ग्राम पंचायत के व्यक्तियों के साथ चर्चा करना एवं पशुओं के लिए गाँव में उपलब्ध संसाधनों का पता लगाना। वह मुर्गी, बकरी, गाय, भैंस, सुअर, डेयरी आदि से संबंधित इंटरप्राइजेज का पता लगाना। जी हाँ, पता लगाएँगी। वह प्रशिक्षण, पशुधन प्रचार और प्रबंध प्रदान करेंगी। वह तकनीकी एजेंसी के समर्थन के माध्यम से पशुओं के पालन के लिए टीकाकरण, डिवर्मिंग और बुनियादी प्रबंधन पद्धतियों में सहायता प्रदान करेंगी। वह मृत्यु दर, जन्म दर आदि का रिकॉर्ड और नियमित आधार पर किसानों के कई में दस्तावेज़ एकत्र करेंगी। वह सामूहिक पालन पर काम करेंगी। मूल्य श्रृंखला और विपणन के साथ जुड़ने में सहायता करेंगी। वह ज़िले के भीतर और बाहर जोखिम यात्रा में सहायता करेंगी। वह निर्माता समूह के गठन में समर्थन करेंगी। वह पशु पालकों को पशुधन बीमा में आवश्यक सहायता करेंगी। चयन की प्रक्रिया। चयन से पहले, जी हाँ, आजीविका सखी का चयन से पहले ग्राम संगठन के पदाधिकारी एवं सदस्यों के साथ एक बैठक बुलाई जाएगी ताकि उन्हें फार्म आजीविका सखी के चयन प्रक्रिया के बारे में जानकारी प्रदान कर सकें। चयन के लिए आजीविका उप समिति के सदस्यों के साथ एक चयन समिति का गठन किया जाएगा। सभी एसएचजी को समूह सखी एवं एसएचजी की प्रतिनिधियों के माध्यम से फार्म आजीविका सखी की आवश्यकता के बारे में सूचित किया जाएगा। इस निर्णय को ग्राम संगठन की कार्यवाही पुस्तिका पर अंकित किया जाएगा। जी हाँ, इस निर्णय को ग्राम संगठन की कार्यवाही पुस्तिका पर अंकित किया जाएगा। बैठक में लिए गए निर्णय के अनुसार चयन समिति द्वारा चयन प्रक्रिया पूर्ण की जाएगी। चयनकर्ता वास्तविक आवश्यकता से दुगना संख्या में फार्म आजीविका सखी का आवश्यकता अनुसार प्रतिस्थापन परिवर्तन की दृष्टि से चयन कर सकते हैं, जिसकी सूची उनके रैंक के आधार पर बनाई जाएगी एवं अंतिम सूची पाँच सदस्यों द्वारा विधिवत हस्ताक्षरित कर ग्राम संगठन अध्यक्ष के पास भेजी जाएगी। फार्म आजीविका सखी की आवश्यकता की संख्या परियोजना की प्रगति के अनुसार अलग अलग हो सकती है। प्रशिक्षण के लिए अंतिम चयनित सूची से प्रथम उम्मीदवार का नाम बीएमएमयू को भेजा जाएगा। प्रशिक्षण के सफल समापन के बाद फार्म आजीविका सखी को महिला किसानों को सेवाएँ प्रदान करने हेतु सूचीबद्ध किया जाएगा। यह सूचना ग्राम संगठन के कार्यवाही पुस्तिका में भी दर्ज की जाएगी। आजीविका सखी का भुगतान कृषि आधारित कार्य के आधार पर, जी हाँ, आजीविका सखी का भुगतान कृषि आधारित कार्य के आधार पर प्रति पाठशाला प्लाट विकसित करने पर, प्लाट के रख रखाव पर, प्रेरणा पोषण वाटिका बनवाने पर, प्रेरणा पोषण वाटिका रख रखाव, बकायार्ड किचन गार्डन विकसित करने पर, बकायर्ड किचन रख रखाव पर, प्रति घर फार्मो कंपोस्ट, जी हाँ प्रति घर फार्मो कंपोस्ट निर्माण दो सौ रुपये प्रति माह, जी हाँ दो सौ रुपये प्रति माह, सौ रुपये प्रति परिवार, पच्चीस रुपये प्रति परिवार, ढाई सौ रुपये प्रति परिवार, दस रुपये प्रति माह, पचास रुपये प्रति परिवार, पाँच रुपये प्रति माह, तीन सौ रुपये प्रति परिवार। आजीविका सखी का भुगतान प्रति घर, जी हाँ प्रति घर नाडेप कंपोस्ट निर्माण, मिट्टी की जांच, जैविक कीटनाशक बनवाने पर, प्रति फसल ऋतु में फसल बीमा, महिला किसान का प्रोफाइल भरने पर, महिला किसान का बेसिक प्रोफाइल भरने पर दो सौ रुपये प्रति यूनिट, पच्चीस रुपये प्रति परिवार, दस रुपये प्रति माह, पचास रुपये प्रति परिवार, तीस रुपये प्रति परिवार, दस रुपये प्रति परिवार। इसी प्रकार आजीविका सखी का भुगतान पशु आधारित, जी हाँ पशु आधारित कार्य के आधार पर पशु बाड़ा रख रखाव, महिला पशुपालकों का प्रशिक्षण, पूर्ण प्रोफाइल जानकारी भरने पर, बेसिक प्रोफाइल जानकारी भरने पर रुपए प्रति बाड़ा प्रति माह, दो सौ रुपये प्रति पाठशाला, तीस रुपये प्रति महिला किसान, दस रुपये प्रति महिला किसान। अधिक जानकारी के लिए, जी हाँ दीदी, आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी अगर चाहिए तो अपने जिला या ब्लॉक पर अवश्य संपर्क करें। आजीविका सखी बनने के बाद दीदी आप पाँच हज़ार से सात हज़ार रुपये प्रति माह मानदेय कमा सकती हैं और महिलाएं कमा भी रही हैं। तो आप अगर स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हैं तो आप आजीविका सखी बनने का प्रयास करें। हो सके आपके ब्लॉक का थ्रू आपका हो जाए, आप हर महीने पाँच हज़ार सात हज़ार रुपये आराम से कमा सकती हैं। जी हाँ, आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप आजीविका सखी नहीं बनना चाहती हैं तो हो सके दूसरी महिला बनना चाह रही हो। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।